चिल्ड्रन, एलकेजी क्लास की पहली हिंदी लेखन कक्षा में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, शब्द ज्ञान के साथ साथ लेखन भी बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए आज मैं आपको हिंदी वर्णमाला के अक्षरों को कैसे सरल तरह से बनाते हैं उसके बारे में बताने जा रही हूँ। तो बच्चों, आज हमारी इस लेखन की प्रक्रिया में हम सबसे पहला अक्षर बनाएंगे क। अक्षर क। बच्चों, जैसा कि आप अपनी इस किताब में देख रहे हैं, इसको क्या बोलते हैं? क। का से कबूतर, का से कबूतर। ठीक है बच्चों, अब इसे हम किस प्रकार से सफ़ेद बोर्ड पर बनाएंगे ये समझाने जा रही हूँ। तो सभी बच्चे सीखने के साथ साथ मज़े भी करेंगे। देखिए कैसे शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक सीधी रेखा बनाएंगे। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? सीधी रेखा, यानी कि इंग्लिश में क्या बोलते हैं? स्टैंडिंग लाइन, और हिंदी में क्या बोलते हैं? सीधी रेखा। सबसे पहले हमने एक सीधी रेखा खींच दी। अब उसी रेखा के बीच में एकदम एक हाफ सर्किल, सॉरी बच्चों इसको अगेन फिर से करेंगे। उसी रेखा के बीच में हम एक हाफ सर्किल बनाएंगे और उस हाफ सर्किल को दूसरी तरफ ले जाकर नीचे की तरफ घुमा देंगे। ऊपर छत वाली लकीर। बच्चों, ये बहुत सुंदर नहीं बना, हम पुनः कोशिश करेंगे, पुनः ट्राई करेंगे बच्चों इसको। देखिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले सीधी एक स्टैंडिंग लाइन यानी सीधी रेखा। इसी रेखा के बीच से हम एक हाफ सर्किल बनाएंगे यानी अर्ध गोला, और उस अर्ध गोले को दूसरी तरफ घुमाकर नीचे की तरफ ले जाएंगे। उसके ऊपर हम बनाएंगे छत वाली लकीर। ये क्या बना बच्चों? का से कबूतर। क्या है ये बच्चों? का से कबूतर। इसको एक बार पुनः अभ्यास करेंगे। सीधी रेखा, सीधी रेखा। इस सीधी रेखा को के बीच में एक अर्धगोला, उस अर्धगोले को दूसरी तरफ से नीचे की तरफ घुमाकर छोड़ देंगे और ऊपर छत वाली लकीर। बच्चों, ये हमने क्या बनाया? का से कबूतर। तो बच्चों, आज के लिए बस इतना ही। सभी बच्चे इस का से कबूतर को बनाने का बार-बार अपने घर में अभ्यास करेंगे, ठीक है? और लेखन कार्य को अपनी एक कॉपी बनाएंगे, हिंदी कॉपी। उस हिंदी कॉपी में प्रतिदिन सीखा हुआ अक्षर लिखकर अभ्यास करेंगे और फिर अपने एच डब्ल्यू कार्य को व्हाट्सएप पर दिखाएंगे। ठीक है बच्चों, तो एस डब्ल्यू में अक्षर का का अभ्यास अपनी हिंदी कॉपी में पेंसिल के द्वारा बहुत सुंदर सुंदर अक्षरों में लिखेंगे। फिर मिलते हैं अगली कक्षा में, तब तक के लिए सुरक्षित रहें।